आज हम बात करने वाले हैं 7 Life Changing Lessons from the book The Art of War The Art of War जो एक ancient Chinese military literature है जिसे Military Strategist संद्जू ने लिखा है पले ही इस book का ध्यान Military Strategies पर हो लेकिन इस book के lessons कई areas में apply किये जा सकते हैं जैसे कि legal situation, education और businesses इस book में life का best use करने के बारे में भी advice दी गई है अगर आप इस book के lessons को अपनी life में implement करते हैं तो ये आपकी life को बदल सकता है तो फिर आगे चलते हैं और इस book के साथ ऐसी learnings के बारे में बात करते हैं जो सच में आपकी life change कर सकते है उससे पहले अगर आपने अथा कमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं इमिर्टली चैनल को subscribe और वीडियो को इमिर्टली लाइक भी खरते हैं आप जो कुछ भी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं चाहे वो आपके अपनी पहली marathon दौड दौड ना हो या 2 लाग कमाना हो यह realize करेगी आपको इसके लिए time, effort और sacrifice के रूप में चुकाना होगा लाइफ में कोई भी important चीज एक कीमत के साथ आती है जितना बड़ा goal उतना बड़ा sacrifice जरूरी है जो इंसान थोड़ा बहुत sacrifice करेगा वो थोड़ा हासिल कर पाएगा जो ज़्यादा हासिल करेगा उसे ज़्यादा sacrifice करना होगा वो जो life में बहुत ज़्यादा पाएगा उसे बहुत ज़्यादा sacrifice करना होगा दूसरे शब्दों में अगर आप अपने गोल को set करते हैं तो उसकी कीमत चुकाने के लिए तयार रहें। ऐसा करने में fail होना बहुत से बहानों और follow through की कमी के वज़े से भी हो सकता है। इससे पहले कि आप कुछ भी accomplish करें अपनी time, effort और sacrifice के बारे में सोच लें और आने वाले time में कीमत चुकाने के लिए committed रहें। इसे अपने goal के साथ एक paper पर लिखें और decide करें कि क्या आप जो चाहते हैं उसे पाने के लिए आप कुछ भी करने के लिए तयार हैं। आप जब भ are the key to success. एक military strategist के रूप में author जानते थे कि battle के planning करना और battlefield पर उसकी पुरी तयारी करना जरूरी था। वो battle strategies के बारे में अपनी knowledge और understanding को refine करने में अंगिने घंटे बिताते थे और अगले challenge के लिए बहतर तरीके से तयार होने के लिए उन्होंने जो भी सीखा है उसे लिखत करना काफी नहीं है यहां तक कि पूरी तरह की की गई planning भी feel हो जाएगी अगर उसके soldier उस planning को actual में implement नहीं कर पाए बसको जानना काफी नहीं है आपको उसे implement भी करना आना चाहिए ऐसा करने के लिए वो अपने soldiers को हर formation तक drill करते थे और हर move को इतनी बाहर दोराते थे कि वो second reality बन जाए उसके soldiers इतनी disciplined हो गए कि उन्होंने हर order को follow किया के वर इनी चीजों के constant preparation और repetition के तरीके से उनके soldiers ने एक साथ लड़ना सीखा साथ ही साथ उनके हर orders को follow किया चाहे वो लड़ाई कितनी भी डरावनी क्यों नहों Ultimately आपके life deciding moment में आपकी success और failure के बीच का फैसला करता है वो है पहले से आपका किया गया preparation जैसे कि आर रोल स्वाजनेगर ने कहा था there are no shortcuts everything is reps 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 कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप काम पर एक नई प्रजेक्ट के तयारी कर रहे हैं या आप अपनी पहली marathon के तयारी कर रहे ह repetition ही की है जितना जादा आप किसी चीज को practice करते हैं उतने ही बहतर आप होते जाते हैं अगर आप हर हफते 50 km दौरते हैं तो आप शायद किसी ऐसे पुसंद को भी हरा देंगे जो जादा talented है जो जादा काम नहीं करते लगाता repetition अपने आपको भीड से अलग करने का मौका दे जारी कर रहे हैं वह गलती कभी ना करें इससे पहले कि आप battleground में पैर रखें अपने मन में जानने की आप जीतेंगे अपने आप में और अपनी abilities में विश्वास को डल अप करें कि आपकी life में जो भी challenges है या जो आएंगे आप उन पर भी जीत हासिल कर सकते हैं किसी भी challenge का सबसे मुश्किल है साथ चाहे वो कोई भी काम है वो है सही state of mind में रहना यह अपने आप में शांत आत्मिश्वास स्विक्सित करने और आपके तयारी के बारे में हैं ताकि आप जान सकें कि successful होने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है जैसा कि legendary basketball coach John Wooden ने कहा success यह जानने से आती है कि आपने उसमें अपना बैस देने की पूरी कोशिश की है जो आप बने के capable हैं दूसरे सब्दों में इसका मतलब यह है कि आपने अपने आपको तयार करने के लिए सब कुछ किया और जिस तरह कि knowledge और expertise आपने हासिल की है वह आपको सबसे challenging circumstances में भी आगे ले Break down big tasks into smaller ones अपनी book में author बार बार एक लाग से जादा लोगों की आर्मी को direction देने के बारे में बात करते हैं internet और mass communication technologies के बिना कोई यह कैसे कर सकता है कोई एक ही time में इतनी लोगों को कैसे control कर सकता है author के according यह simple है आपको 100 या 1000 लोगों को एक group में रखते हैं और उन्हें एक मानते हैं अचानक एक लाग लोगों को individually direction देने के बजाए आप कुछ बड़े groups को direction देकर उन्हें control कर सकते हैं आप होने अच्छे से manage करने के लिए एक बड़े काम को कई छोटे छोटे parts में तोड़ देते हैं किसी भी goal को tackle करने के लिए एक ही concept को apply किया जा सकता है जो पहली बार में थोड़ा tough लग सकता है जब आपने goal को उचा set करते हैं तो काफी बार आपके पास successful होने के लिए कोई reference point नहीं होता है यहां कहने का मतब यह है कि आपने कभी भी ऐसा कुछ नहीं किया है और इसलिए आप यह नहीं जानते कि आप वास्तव में ऐसा करने में सक्षम है या नहीं मान लिजे आपने अभी regularly दौरना शुरू किया है लेकिन आपका ultimate goal marathon दौरना है जाहिर है यह हम मेंसे जादा दर लोगों के लिए एक बड़ा challenge होगा खास करके जब हम अभी ही शुरू कर रहे हैं जब आप मुश्किल से एक बारी में 3 km दौर सकते हैं तो marathon दौरना impossible लग सकता है यही है सब जब आपको अपने बड़े लक्षयों को कई छोटे पार्ट में तोड़ना चाहिए example के लिए आप पहले 5 km फिर 10 km फिर half marathon दौरने का decision ले सकते हैं और उसके बाद ही आप उन सभी में अच्छा करने के बाद marathon में दौरने के बारे में सोचें ऐसा करने से आप ना केवल physical fitness हासिल करेंगे बलके इससे भी important बात दी है कि रास्ते में कई छोटे छोटे लक्षय को हासिल करने का confidence आएगा अच्छानक से marathon दौरने का बहुत बड़ा goal भी manageable हो जाता है क्योंकि आप जानते हो कि आप अपने आपको हर कदम पर तयार कर रहे है be flexible in your methods not your results the art of war में life में ये जरूरी है कि आप circumstances को अनुकुल बनाने में सक्षम हो जो आपको उन चीजों को करने से रोकती हैं जैने आपने करने की planning बनाई थी author ने कई बाद describe किया है कि कैसे unexpected circumstances के आने के बाद उन्हें अपनी planning बदलनी पड़ी चाहे वो मौसम हो युद का मैदान हो उसके दुश्मन हो या अपने soldier की बिमारी हो उन्हें नए reality के according adopt करना पड़ा और उससे निपड़ना पड़ा life की reality ये है कि जब ऐसी situation है जिसके बारे में आपने सोचा ना हो तो हमें अपने plans को बदलने की जरुत होती है आपके द्वारा use किये जाने वाले तरीकों में flexible रहें लेकिन उनके results में नहीं जिनके लिए आप काम करते हैं अगर एक तरीका fail होते हुए दिखता है तो कुछ और try करें हर चीज का रास्ता होता है आपका काम बस उसे ढूणना और फिर अपनी पुरी ताकत के साथ उसके साथ काम करना है कभी वे अपने गोल को ना छोड़े क्योंकि ये hard हो गया है लेकिन इसके वज़ए अपने आप से बूचे मैं इसका use कैसे कर सकता हूं future में ये मे समराट जूलिस सीजर की बात की जाती है जो 2000 पहले नाव से इंगलेंड को जीतने आया था तट पर उतरने के बाद उनके soldiers ने जल्दी ही महसूस किया कि वो बहुत कम थे और ये डर फैलने लगा सीजर ने लड़ाई के तयारी करने के बज़ाए अपने soldiers को एक जल्दी और आसान वापसी के लिए जहत तयार करते हुए पाया सीजर एक शांदा जनरल थे वो जानते थे कि उसके लोग जिस हालात में हैं वो लड़ाई पहले ही हारी जा चुकी थी लेकिन उनमें शामिल होने के बज़ाए सीजर ने कुछ और करने का फैसला किया उसे सारी बोट्स जला दी और इसले जब तक उन्होंने पूरे देश को जीत नहीं लिया किसी ने भी आइलेंड को छोड़ने की उमीद नहीं की इससे उनके शोलजर्स और दुश्मनों को एक शक्तिशाली संदेश कया जिस पल से उसने बोट्स को आग लगाई हर कोई जानता था कि उनके पास केवल एक ही गूल था लड़ते रहना जब तक के वो मर न जाए रोमन के पास सिर्फ एक ही रास्ता था लड़ाई को जीतना और इस लेशीजर्स को अपने सोलजर्स की 100% कमिटमेंट मिल पाई अब हम इससे क्या सीखते हैं अगर आपकी लाइफ में एक बड़ा सपना है तो आप अपनी बोट्स को जला दें हर possible excuse को मिटा दें और success को only option बनाए सिर्फ तभी आप उस तरह की success को enjoy करेंगे जिसमें आप capable हैं अपने सपनों को साकार करने के लिए अपना पूरा effort करें और failure को कभी भी final ना माने अगर आपके पास अपने सपने में फेल होने से बचाने के लिए एक नाव है तो आप जो सबसे अच्छा काम कर सकते हैं वो है इसे जला देना यह हमेशा असान नहीं है लेकिन तभी आप अपना 100% दे पाएंगे और जबकि बाकी लोग अभी भी भाने ढून रहे होंगे बोट्स को जलाओ और तब तक कभी हार मत मानो जब तक सुम सक्सेस्वल नहीं हो जाते लेस ब्राउन के वर्ट्स में जब तक मैं जीत नहीं जाता यह खत्म नहीं होगा जब तक आप जीत नहीं लेते तब तक खेल खेलते रहो चाहे कितनी भी देर लगे एक्सपेक्ट दे बेस्ट बट प्रिपेर फर वर्स्ट वार की प्लानिंग करते टाइम ओधर ने हमेशा सबसे खराब रिजल्स के लिए भी तैयारी की कोई फरक नहीं पड़ता है कि उनके सोल्जर्स को कितना ट्रेंड किया गया था उनके दुश्मनों के थूँ सर्पाइस मिलने के चांसेज हमेशा थे लड़ाई में काउंटलेस चीज़ें और टेक्टिक्स होती हैं सिर्फ दुश्मन के अगले मूज की तैयरी को सोचकर ही सक्सेस मिल सकती थी इसलिए ये important था कि वो हर वक्त possible solution के साथ सबसे खराब situation के बारे में सोचते थे अपने दुश्मन के हर कदम के लिए उन्हें एक जवाबी action ढूणना था जब आप एक project पर काम कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं जो हमारे लिए important है तो हमें इसी तरह के dedication के जरुत होगी और हर detail में जाना होगा बहुत सी चीज़े होती हैं जो किसी भी planning के साथ गलत हो सकती है इसलिए पहले से ही इसको समझें और possible solution के साथ इसे रोकें या damage को कम करने में यूज़ करें हालकि यहां इसका मतलब ये नहीं है कि हमें हमेशा ये देखना चाहिए कि life में क्या गलत हो सकता है जाहिर है उस तरह का mindset ना केवल success में अरचन होगी बलकि life की सभी खुशी के लिए भी अच्छा नहीं होगा अगर आप सभी चीज़ों को imagine करते हैं तो हर चीज़ के साथ गलत हो सकता है तो दुनिया एक अंधेरे और frustrating जगय की तरह दिखाई देगी इसलिए जीवन में खुशी के लिए ये important है कि आप हमेशा positive mindset रखें और चीज़ों को अपने तरीके से हो जानने की उमीद करें जबकि आने वाली problems की तयारी भी साथ में करें थांके दोस्तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी I hope आप इस किताब के सभी lessons को अपनी life में अपना करें अपनी life को और भी बहतर तरीके से जीपाएंगे आप इस book को order करके और भी detail में पढ़ सकते हैं अगर आपने उतक मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो immediately चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और कमेंट भी करते हैं इससे हमारा motivation कंसेस्टेंटली बढ़ता है आप हम इमारे इंस्ट्राग्राम पर भी follow कर सकते हैं जहां हम अलगलग book की knowledge को daily share करते हैं अगर आप हमसे collaboration ये promotion में help रेना चाते हैं तो हमें email करें अगर आपको लगता है वीडियो दूस्तों को भी like में help कर सकती है तो सब के साथ इसे share भी करेंगे जल्दी मिलेंगी और भी भेतर वीडियो के साथ Thank you so much